स्टॉक लेटेस्ट न्यूज़ में आपको स्वागत करता हूँ। आज से 9 दिसंबर और इस वीडियो में हम बात करेंगे आज के दिन stockmarket से आई हुई लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में। और आज के दिन हमें पहला न्यूज़ मिल रहा है बजाज कंज्यूमर की तरफ से। अगर हम बजाज कंज्यूमर शेयर की बात करते हैं, बजाज का शेयर ने आज बहुत ही अच्छी अपडेट दे दिया है क्योंकि इस कंपनी ने शेयर बाय बैक का अनाउंस किया। दोस्तों कंपनी शेयर बाय बैक करेगा और बहुत ही अच्छी प्रीमियम के साथ करेगा, मतलब लगभग थर्टी परसेंट प्रीमियम ये शेयर बाय बैक दे दिया है कंपनी ने। चलिए अगर हम पूरी डिटेल्स को देखते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो Bajaj consumer share buy back announce at a premium, मतलब अच्छी प्रीमियम ये बाय बैक दिया है। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि ये जो बाय बैक होगा ये ओपन मार्केट प्रोसेस में होगा और जो बाय बैक का शेयर का प्राइस रखा है दो सौ चालीस रुपया के प्राइस में बाय बैक करेगा कंपनी। अभी फिलहाल अगर बात करें एक सौ चौरासी रुपये में ये शेयर ट्रेड कर रहे हैं, मतलब एक सौ चौरासी रुपया अभी अगर बाय करोगे तो बाय बैक के दौरान अगर सेल करोगे तो दो सौ चालीस का प्राइस में आप सेल कर सकते हो। जो भी अगर आप यही से बात करें तो थर्टी परसेंट प्रॉफिट आपको यहाँ पर मिल जाएगा आसानी से बाय बैक में भी। चलिए अगर पूरी डिटेल्स को दिखा जाए, कंपनी यहाँ पर अस्सी अस्सी लाख अस्सी करोड़ नब्बे लाख शेयर हज़ार करोड़ का शेयर बाय बैक करेगा और तैंतीस हज़ार सात करोड़ सात लाख शेयर यहाँ पर कंपनी टोटल बाय करेगा। वैसे अगर हम शेयर की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक सौ अस्सी रुपये पैंसठ पैसे पे शेयर ट्रेड कर रहे हैं और इसके दिन लगभग डेढ़ परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दे दिया है। तो देखिए अभी अगर दिखा जाए, आप अगर इसे लेना चाहती हो, मतलब बाय बैक का फ़ायदा उठाना चाहते हो, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा आज जैसे सपोर्ट टूटा है शेयर मार्केट में, निफ्टी की बात करें, अगर ये सपोर्ट यहाँ पर कंसोलिडेट कर जाए, कल फिर ऊपर जाए तो दोस्तों आप यहाँ पर इस शेयर को बाय कर सकते हो। शॉर्ट टर्म व्यू के लिए ये बहुत ही शानदार है। वैसे लॉन्ग टर्म भी बहुत ही अच्छी रिटर्न देके है क्योंकि एक मल्टीबैगर शेयर है बजाज का ये है। तो देखिए अगर आप चाहते हो कि मुझे बाय बैक का फ़ायदा उठाना है तो आप इस स्टॉक को यहाँ पर कंसिडर कर सकते हो जरूर, लेकिन आप सोच समझ के करिएगा क्योंकि थोड़ा सा मार्केट यहाँ पर वीक नज़र आ रहा है। अगर आप वीकनेस खत्म हो सपोर्ट ले मार्केट तभी यहाँ पर बाय कीजिए, अभी नहीं आप दो एक दिन देख लीजिए, मंडे ट्यूसडे उसके बाद ही इन्वेस्ट कीजिए। आज के दिन के दूसरे अपडेट की बात की जाए तो यहाँ पर इंडियन आईटी स्टॉक की ऊपर निकाल कर रहा है, यानी अगर हम बात करें Infosys, H C L technology, Wipro, Tech Mahindra, इन सारे आईटी स्टॉक के ऊपर एक बहुत ही ख़राब अपडेट आज निकाल कर रहा है। दोस्तों आपको मालूम होगा कि आज अगर आईटी स्टॉक की बात करें, आज के दिन लगभग तीन से पाँच परसेंट हर आईटी स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिला है और इसका वजह है कि बहुत ही ख़राब अपडेट आज आईटी स्टॉक में देखने को मिला था। मैं सब आपको एक एक करके बताने वाला हूँ कि आईटी स्टॉक यहाँ पर आगे और गिर सकते हैं और बड़ी गिरावट यहाँ पर हमें दिख सकती है। चलिए सबसे पहले यहाँ पर अपडेट देखिए, टॉप इंडियन आईटी स्टॉक में drop ten to twenty seven percent, H L tech में भी द रोस्ट हिट। मतलब यहाँ पर हेडलाइंस में देखिए, हेडलाइंस पे यहाँ पर है कि आईटी स्टॉक यहाँ पर दस से सत्ताईस परसेंट तक का और फॉल करने जा रहा है और मैं सबसे ज़्यादा जो फॉल करेगा आईटी में वो एच सी एल टेक्नोलॉजीज, मतलब एच सी एल टेक्नोलॉजीज ये रोस्ट हिट कर सकते हैं। मतलब इस साल मतलब दो हज़ार बाईस के अंत तक ये बहुत बड़ा गिरावट हमें दे सकता है और इसका वजह भी बहुत सारा है यहाँ पर। चलिए सबसे पहले पर देखिए जो रिपोर्ट आया है ये क्रेडिट सुइस की तरफ से आया है। वो कह रहा है कि इंडियन आईटी सेक्टर 10 से सत्ताईस परसेंट और फॉल करेगा आगे भी, और HCL Tech सबसे ज़्यादा फॉल करने वाला है। और इसका वजह बताइए है बहुत सारे। देखिए सबसे पहले वजह यहाँ पर वो दी है कि जो प्रोजेक्ट जीडीपी मतलब यूएस जीडीपी प्रोजेक्ट का जो डाउनग्रेड चल रहा है, इसका बहुत बड़ा इफेक्ट आपको इंडियन आईटी में दिख रहा है अभी फ़िलहाल। और साथ ही साथ ये भी बताया कि जो डाउनग्रेड चल रहा है इसका वीक ग्लोबल क्यू जो है, weak global cue, macro economic condition, इन सारे वजह किससे दोस्तों इंडियन आईटी आगे और वीक नज़र आ रहा है। वैसे दोस्तों कुछ स्टॉक में वो अपग्रेडेशन भी दिया है, चलिए उसको भी आपको बता दूँ। देखिए वो कह रहा है कि इंडियन आईटी में सबसे जो स्ट्रॉन्ग नज़र है वो Infosys. Infosys के अलावा वो किसी भी यहाँ पर बाय का रिकमेंडेशन नहीं, सबको कह रहा है कि 10 से 27 परसेंट फॉल करेगा अब सिर्फ Infosys को छोड़ के। देखिए यहाँ पर कह रहा है the Infosys the only stock which Credit Suisse has a outperform rating, मतलब Infosys को यहाँ पर आ, गिरावट में नहीं दिखे क्रेडिट सुइस ने। वो कह रहा है कि Infosys यहाँ पर आउट परफॉर्म करेगा या से और ऊपर जाने की कोशिश करेगा, लेकिन इसे छोड़ के बाकी स्टॉक फॉल करेगा। और कितना परसेंट रिस्क भी यहाँ पर दे दिया। अगर हम रिस्क के रिवॉर्ड की बात करें यहाँ पर आप देख सकते हो वो कह रहा है कि एच सी एल टेक्नोलॉजी फिलहाल यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट रिस्क में चल रहा है। अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट रिस्क लेना होगा आपको कि यहाँ से और आप गिर सकते हैं। विप्रो की बात करें तो विप्रो भी यहाँ पर फिफ्टीन परसेंट का रिस्क यहाँ पर दे दिया है। मतलब अगर देखा जाए आईटी स्टॉक में अभी इन्वेस्ट नहीं करना है। अभी अगर आप सोच रहे हैं कि मैं आईटी स्टॉक में इन्वेस्ट करूँ तो देखिए आप थोड़ा देर इंतज़ार कीजिए, आगे और फॉल कर सकते हैं। वैसे सिर्फ Infosys पर आप ये इन्वेस्ट कर सकते हैं, इसे कंसिडर कर सकते हो आगे के लिए। लेकिन आ, ये भी बताया कि 2023 की मिड तक मतलब आ, जून जुलाई तक ये फॉल रह सकते हैं आईटी में। तो तब तक आप पैसा है तो अपना हाथ में रखिए, इन्वेस्ट मत कीजिए तब तक यहाँ पर। और उसके बाद हमें न्यूज़ मिल रहा है TVS Motors की तरफ से भी। TVS Motors शेयर की अगर बात करें, इस कंपनी की तरफ से भी बहुत ही बढ़िया अपडेट आज शाम होते होते निकल कर आ रहा है। वैसे अगर शेयर की बात करें आप देख सकते हो एक हज़ार पैंतीस की प्राइस में ये शेयर ट्रेड कर रहा है और आज के दिन बहुत ही बढ़िया अपडेट दे दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो TVS Motors subsidiary to acquire EV related technology and asset in Germany, मतलब जर्मनी में ये इलेक्ट्रिक व्हीकल रिलेटेड एक कंपनी को खरीदने जा रहे हैं। जी हाँ, खरीद दिया है और ऑलरेडी आप कह सकते हो। देखिए आ, ये जो कंपनी खरीद लिया है ये अंडरटेकिंग एक्टिविटीज़ रिलेटेड कंपनी है जो टू व्हीलर और थ्री व्हीलर का काम कर रहा था। इस कंपनी को ये एक्विजिशन करने वाले, मतलब पूरा कंपनी को बाय करने जा रही है, ये हंड्रेड परसेंट बाय करने वाला है। तो देखिए इसके हिसाब से अगर दिखा जाए TVS Motors के लिए बहुत ही शानदार अपडेट है, क्योंकि हम जानते हैं कि TVS Motors auto sector का बहुत ही अच्छी शेयर है और इसी तरफ से अगर एक किसी भी कंपनी को बाय कर रहा है तो इसका मतलब कि कंपनी के पास अच्छी खासी फंड है और साथ ही साथ एक जर्मनी में मतलब इंडियन में तो इसका बहुत दबदबा रहा है, इसके अलावा अगर जर्मनी में भी इसका कारोबार शुरू कर रहा है तो इसका मतलब कि कंपनी बहुत शानदार काम करेगा। कंपनी अच्छा करेगा तो ऑब्वियसली शेयर में ऑब्वियसली आपको तेज़ी देखने को मिल सकता है। वैसे अगर मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि अगर आपने TVS Motors में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो ये आपके लिए बेस्ट टाइम है। और इसका वजह है कि थोड़ा सा कंसोलिडेशन है ऑटो स्टॉक में, कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक ने यहाँ पर थोड़ा सा आप कह सकते हो कि ब्रेकआउट देने की कोशिश की है, तो ऑब्वियसली ये आप कंसिडर कर सकते हो अगर आप नए इन्वेस्टर हो। लेकिन अगर पहले से आपने इन्वेस्ट करके रखा है तो देखिए अपना पोजीशन को आप यहाँ पर होल्ड करते हुए चल सकते हो, अच्छी प्रॉफिट आगे जाके यहाँ पर आपको मिलने वाला है। और अगर बात करें आज के दिन की चौथा अपडेट की तो यहाँ पर हमें मिल रहा है बी गार्ड इंडस्ट्रीज़ की तरफ से। बी गार्ड इंडस्ट्रीज शेयर की अगर बात करें इसकी तरफ से भी बहुत ही बढ़िया अपडेट है। इस कंपनी ने एक और दूसरा कंपनी को आज बाय करने जा रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो V Guard to acquire Sunflam enterprise for six sixty crore in cash. मतलब इस कंपनी ने सनफ्लाम एंटरप्राइज कंपनी को 660 करोड़ रुपया में बाय करने वाला, जो कैश में ख़रीदने वाला है। तो ये भी कंपनी के लिए बहुत ही बड़ी अचीवमेंट होता है। देखिए किसी भी कंपनी का अगर हंड्रेड परसेंट स्टिक को बाय करना है, इसका मतलब कि कंपनी के पास भी बहुत सारा फंड है जिसके लिए दूसरा कंपनी को बाय कर रहा है, और ये भी दूसरे देश में, मतलब दूसरे देश में भी अपना कारोबार शुरू करने जा रहा है इस कंपनी। वैसे अगर शेयर की बात करें आप देख सकते हो शेयर दो सौ अट्ठानवे रुपये पे शेयर ट्रेड करे और आज के दिन जैसे ये अच्छी न्यूज़ कंपनी ने दे दिया, लगभग साढ़े तीन परसेंट तक का तेज़ी हमें स्टॉक में देखने को मिला है। अगर हम इस कंपनी का परफॉर्मेंस की बात करते हैं, चलिए हम परफॉर्मेंस को देखते हैं कि पिछला कोई साल में कैसा परफॉर्मेंस दिया है। पिछले एक महीने का परफॉर्मेंस को देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो लगभग डेढ़ परसेंट रिटर्न मार्केट में दिया है। सेम महीने का रिटर्न को देखा जाए तो ग्यारह परसेंट का रिटर्न मार्केट में दे दिया है। वैसे इस साल कंसोलिडेशन ही रहा है। मेरे लॉन्ग टर्म अगर हम एक साल का रिटर्न को देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो पिछले एक साल में आठ परसेंट रिटर्न मार्केट में दिया है। मैक्सिमम अगर देखा जाए लॉन्ग टर्म तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैक्सिमम में पाँच हज़ार साठ परसेंट तक का रिटर्न मार्केट में दे दिया है। ऑब्वियसली ये जो शेयर है 2010 की 2009 में एंट्री लिया था शेयर मार्केट में, लेकिन उसके बाद लगातार देखिए अच्छी परफॉर्मेंस दिया है, लेकिन पिछला चार पाँच साल को अगर उठा के देखें तो स्टॉक ने अच्छा नहीं कर पाया। तो इसके हिसाब से अगर देखा जाए शेयर यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए तो अच्छा नहीं है, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए यानी मंडे की सिचुएशन में आप इंटरडे के लिए भी इसे चूज़ कर सकते हो और स्विंग ट्रेड के लिए भी आप यहाँ पर ज़रूर चूज़ कर सकते हो मंडे के सेशन में। लेकिन लॉन्ग टर्म अगर देखते हैं तो आपको वेरी लॉन्ग टर्म देखना होगा, क्योंकि अगले पाँच साल को यहाँ पर देखेंगे एक ही टॉप में ये चल रहा है, इस टॉप को अगर ब्रेकआउट दे तब ये इसे कंसिडर कर सकते हो और अगले तीन चार साल एक दो साल में ये अच्छी प्रॉफिट आपको बना के दे सकते हैं। लेकिन अगर आप एक डेढ़ साल के लिए छः महीने के लिए इसे इन्वेस्ट करना चाहते हो तो यहाँ पर इन्वेस्ट मत कीजिए, आपके लिए उतना प्रॉफिट बना के नहीं दे पाएगा शायद।